प्यारे बच्चे, अब हम आपको कहानी सुनाएंगे दौलत और इल्म की एक शहर में दो दौलत मन्दों के बेटे आपस में यहरे दोस्त थे दोनों की एक ही जमाने में शादिया हुई और दो ही साल में एक के हान लड़का हुआ दूसरे के हान लड़की दोनों ने इकरार किया कि जवान होने पर इन दोनों बच्चों का आपस से दिया कर देंगे लड़की वालों ने इन लड़की को मुहबत से पाला जहां कोई अच्छा गहना कपड़ा या कोई अच्छी चीज़ देखते जरूर ले आते लड़के वाले अपना रुपिया लड़की की खौराग वर्जिश और लिखने पर खर्च करते मगर जाहरी चाओ चोचले के पास ना भटकते आखिर जब लड़के ने बी ये पास कर लिया तो बिया की तैयारी ही मगर इनके पास ना कुछ जादा सामान था ना रुपिया सिर्फ मामुली जेवर कपड़ा ही बन सका इधर लड़की वालोंने इस ठार्ट बाट का जहेज दिया के वावा की दूम मच गई शादी के दूसरे साल भी ये नौजवान कई पाहड पर गया हुआ था कि घर को आग लग गई बीवी का जहद और हजारों का सामान घरी भर में जल कर राकर देर हो गया बलके साथ ही मिया का कुतुब खाना भी खाक सिया हो गया इस मुसीबत की खबर लड़की के वालदین को पहुची तो इन बेचारों ने मारे रंज गम के मूँ नोच लिया और बलाखिर इसी गम में जान भी गवा दी इदर बिये नौजवान जंगी बेड़े में नाम लिखवा कर पास सो रुपे महवार की ओदे पर फाइज हो गया और तीन बरस के बाद दस हजार रुपे लेकर पल्टा मकान की मरमत भी करा ली गई और कुल सामान भी पहले से बर्चर कर तयार हो गया तो देखा प्यारे बच्चो इल्म में कितनी ताकत है